नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel online education consultant में, जहां मैं आपके लिए लेकर आता हूं एजुकेशन से संबंधित वीडियोस। दोस्तों, आज का हमारा जो टॉपिक है वो है On Demand Examination form हम किस प्रकार से भरते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं हम अपना आज का ये वीडियो। दोस्तों, इसके लिए सबसे पहले आपको NIOS की ऑफिशियल वेबसाइट nios.ac.in पर जाना होता है। यहाँ पर देखिए, जब हम nios.ac.in पर आए थे तो यहाँ पर एडमिशन पर क्लिक करने के बाद हमें यहाँ पर आता है कि एडमिशन हम सीनियर सेकेंडरी या सेकेंडरी के लिए जैसे हम करते हैं, जैसे मैंने आपको पिछली वीडियो में भी दिखाया था। तो यहाँ पर क्लिक करने के बाद ये आता है option on demand for secondary, on demand for senior secondary. तो आपको जिसके लिए भी ऑन डिमांड फॉर्म भरना है आप उसको सेलेक्ट कर सकते हैं। फिर यहाँ पर हम ऑन डिमांड को सेलेक्ट कर लेते हैं और रजिस्टर पर क्लिक कर देते हैं। जब हम रजिस्टर पर क्लिक करते हैं तो ये देखिए, जैसे कि आप यहाँ चेक कर पा रहे हैं, स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस आ रहा है। मैं उसको ओके कर देता हूँ, प्रोसीड। फिर यहाँ पर आपको अपना स्टेट सेलेक्ट करना है, जैसे कि मैं जो फॉर्म भर रहा हूँ दिल्ली का स्टूडेंट है, वो फिल कर देता हूँ मैं। फिर यहाँ पर है आपको क्या क्या आपकी आईडी है जो आप सेलेक्ट कर सकते हैं यहाँ पर एड्रेस प्रूफ के लिए। तो मैंने आधार कार्ड सेलेक्ट कर लिया है। फिर उसके बाद हमने सीनियर सेकेंडरी के लिए किया है, वो सेलेक्ट कर लेते हैं। फिर यहाँ पर है कि आप एग्जिस्टिंग NIOS के ही स्टूडेंट हैं या किसी और बोर्ड के, क्योंकि आपको पता होना चाहिए NIOS से आप किसी भी स्टेट बोर्ड से हो तो आप फॉर्म भर सकते हैं। लेकिन ये जो स्टूडेंट है ये NIOS से है, तो मैं इसको यहाँ पर येस कर देता हूँ कि हाँ एग्जिस्टिंग स्टूडेंट है। येस करने के बाद यहाँ पर हमें एनरोल नंबर डालना होगा, तो एनरोलमेंट नंबर मैं डाल देता हूँ यहाँ पर। देखिए, अब मैंने यहाँ एनरोल नंबर डाल दिया है। एनरोलमेंट नंबर डालने के बाद मैं सबमिट पर क्लिक कर देता हूँ। डिटेल्स, आपका एनरोल नंबर सही होना चाहिए, क्योंकि अगर वो सही होगा तभी आगे है कि आपको वो सारी की सारी डिटेल यहाँ पर सही दिखा देंगे। सबमिट पर क्लिक कर देते हैं। जब हम सबमिट पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर ये मांग रहा है आधार नंबर और नेम। दोस्तों, ये सिर्फ एक वेरीफाई करने के लिए होता है कि हाँ जो आपने डिटेल डाली है वो सही है या नहीं। तो यहाँ पर आपको अपना आधार नंबर डालना होगा। आधार नंबर के बाद फिर नेम डालना होगा, जिस भी आपका नेम है, जो नेम आपको बिल्कुल सही डालना है। फिर सबमिट कर देना है। सबमिट करने के बाद जैसे कि हमने अपने लास्ट वीडियो में दिखाया था कि name, father name, mother name, date of birth, जो हमने पहले भी अपनी लास्ट वीडियो में NIOS का फॉर्म भरते हुए बताया था, उसमें आपको सेम उसी तरह से डालना है। फिर यहाँ पर हम छठा पॉइंट है NIOS का आधार कार्ड, आधार नंबर डाल देते हैं। मोबाइल नंबर अगर आपका पुराना एग्जिस्टिंग अभी आपके पास वही है तो आप उसको यूज़ कर सकते हैं। अगर आप दूसरा नंबर चाहें तो दूसरा नंबर भी चेंज कर सकते हैं।
तो मैं यहाँ पर दूसरा नंबर डाल देता हूँ। फिर ईमेल आईडी, ईमेल आईडी को भी आप सेम उसी तरह से है कि आप चेंज करना चाहते हो तो चेंज कर सकते हैं, अगर सेम है तो सेम। देन जनरेट ओटीपी पर क्लिक। जब हम जनरेट ओटीपी पे करते हैं तो ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर इन दोनों को वेरिफिकेशन करने के लिए एक मैसेज जाता है हमारी मेल आईडी पर भी और हमारे मोबाइल पर भी। तो यहाँ पर हमें अपना ओटीपी डालना होगा, जो ईमेल आईडी पर आया है वो भी और जो मोबाइल पर है वो भी। उसको डालने के बाद हमें नेक्स्ट पर क्लिक करना होगा। दोस्तों जब हम नेक्स्ट पे करते हैं फिर हमारे पास आता है कि सब्जेक्ट चूज़ करना है। NIOS जब ऑन डिमांड हम भरते हैं, हम एक सब्जेक्ट के लिए, दो सब्जेक्ट के लिए, जितने भी सब्जेक्ट चाहें उसके लिए ऑन डिमांड फॉर्म हम फिल कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं मैथमेटिक्स अकेला एक सब्जेक्ट है उसके लिए कर देता हूँ। फिर नेक्स्ट पर क्लिक। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद फिर यहाँ पर है कि आपको ये सिलेक्ट करना होता है कि आप किस का है। जैसे कि मैं दिल्ली का बोर्ड का भर रहा हूँ था, बट यहाँ पर मैं यूपी सेलेक्ट कर लेता हूँ और इनका नोएडा का यहाँ पर हम दे देंगे, नोएडा हेडक्वार्टर इनका जो है वहाँ से हम डेट चेक कर सकते हैं। अगर आप वैसे भी है कि अगर दिल्ली में भी आप देना चाहें तो दिल्ली में भी आप सेलेक्ट करके जोन सेलेक्ट करके वहाँ पर सीट्स अवेलेबल है या नहीं, एग्ज़ाम सेंटर आप चेक कर सकते हैं इसी तरीके से। नीचे हम जब करते हैं तो यहाँ पर है कि आपको फिर यहाँ पर डेट दिखा देता है किस किस डेट में हमारे पास सीट्स अवेलेबल हैं। तो जैसे कि मैं चेक कर पा रहा हूँ 19 को फुल है, वो रेड मार्क है। रेड मार्क का मतलब होता है वहाँ पर सीट फुल है, अभी कोई वहाँ पर फॉर्म नहीं है, सॉरी सीट नहीं है अवेलेबल है। देन जो ग्रीन जोन है, ग्रीन का मतलब है कि ग्रीन वाली सारी डेट्स अवेलेबल है, जो चाहे आप डेट सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आप नेक्स्ट मंथ में भी चाहें तो नेक्स्ट मंथ में भी जाकर आप वो डेट सेलेक्ट कर सकते हैं। तो मैं इसका लास्ट में जाकर हम यहाँ पे जैसे कि मैंने चेक किया था तो 20 डेट अवेलेबल है, मैं 20 को सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पर हमें सब्जेक्ट भी सेलेक्ट करना होता है। सब्जेक्ट सेलेक्ट करने के बाद इसको सक्सेसफुली हो चुका है, ओके कर देते हैं। ओके करने के बाद दोस्तों हमें नेक्स्ट पर क्लिक करना होगा। यहाँ पर देख के नेक्स्ट पर जब हम क्लिक करते हैं तो उसके बाद ये हमारे पास रिव्यू फॉर्म आ जाता है। ये भी सेम उसी तरह से जो हमने पहले भी किया था। रिव्यू फॉर्म में आप एक बार से सारी डिटेल चेक कर सकते हैं जो भी आपको हो। और उसके बाद भी अगर आपको कोई दिक्कत आती है तो आप नीचे मेरा नंबर दिया हुआ है जिस पे आप डायरेक्टली कॉल करके अपना एडमिशन भी करवा सकते हैं। तो हम यहाँ पे रिव्यू फॉर्म में एग्ज़ाम फ़ीस यहाँ पर दिखा रहा है। दोस्तों क्योंकि ये टीओसी नहीं है, टीओसी मतलब किसी दूसरे बोर्ड से ये नहीं है, तो इसमें टीओसी की फ़ीस एप्लीकेबल नहीं है। सिर्फ यहाँ पर आपका यह एग्ज़ाम फ़ीस और ट्यूशन फ़ीस, टोटल फ़ीस यहाँ पर दिखा रहा है। इसको करके हम पे नाउ कर देते हैं।
पे नाउ में करने के बाद सेम उसी तरह से जो ऑलरेडी सब का प्रोसेस होता है तो इसको आप अपने आप पे कर सकते हैं। यहाँ पर डिटेल डाल के आप credit card, debit card, net banking या यूपीआई जैसे आप चाहें वैसे आप पे कर सकते हैं। तो चलिए मैंने यहाँ पर फ़ीस पे कर दी है। जब हम फ़ीस पे कर देते हैं तो उसके बाद हमारे पास एक कंफर्मेशन आती है कि आपकी फ़ीस पे हो चुकी है। ये यहाँ पर हो रही है। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पर आ गया thank you, your payment is successfully submitted. इसको आपको प्रिंट आउट नहीं लेना है, आपके पास ऑलरेडी ये यहाँ पर भी दिखाता है डैशबोर्ड में कि आपकी फ़ीस ऑलरेडी हो चुकी है। कि ये देखिए ऑनलाइन पेमेंट रिसिप्ट, यहाँ से भी आप इसको कभी भी डाउनलोड कर सकते हैं। फिर हम डैशबोर्ड पे जाते हैं। डैशबोर्ड पे जाने के बाद देखिए यहाँ पर आपका ये है कि आई कार्ड, अगर आप चाहें आई कार्ड आप डाउनलोड कर सकते हैं, जिस डेट में कर सकते हैं इसको। तो दोस्तों ये था step by step simple process, बहुत ही ईजी है, कोई इतना डिफ़िकल्ट नहीं है। एंड इसके साथ साथ ये है कि जो अदर स्टेट के हैं, जो जैसे कि इसमें अगर आप यूपी से हैं, सीबीएसई से हैं या किसी और बोर्ड से भी हैं, अगर आप उसको भी करना चाहते हैं तो आपको नीचे नंबर दिया गया है, आप सिर्फ इस पर कॉल कीजिए और आप अपना एडमिशन हमारे थ्रू भी करवा सकते हैं। और अगर आपको कोई क्वेरी है या कुछ भी है तो आप कमेंट बॉक्स में भी कमेंट करके आप अपनी क्वेरी को पूछ सकते हैं, आपको हंड्रेड परसेंट उसका सॉल्यूशन दिया जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये पसंद आया होगा आज का वीडियो। एंड प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा इसको सब्सक्राइब कीजिए जिससे कि और भी लोगों तक ये इन्फॉर्मेशन पहुँच सके।